हलो फ्रेंट्स, वेल्कम टो एक्स फाक्टर प्रनासार चैनल, आज हम लोग केमेस्ट्री का जो सोलूशन चाप्टर है, इसकी लास्ट पार्ट में है, ताट इस आध तेंथ लेक्चर, और इस लेक्चर में हम लोगों को बहुत छोटी छोटे कॉंसेप्ट को सीवना है, अभी है, वैसे तो बहुत डीटेल में मैं ऐसे पढ़ाऊंगा भी थोड़ देर में, पर abnormal molecular mass क्या है, molecular mass निकालना अभी आप लोगों ने सिखा है, colligative properties, और लेटी 4 colligative properties हम लोगों ने पढ़ रखा है, आपको अगर ध्यान नहीं है, और आपने पीछे वाले lectures नहीं देख जिस किया था कि solute का molecular mass क्या होगा, अब solute का molecular mass निकालते बद अगर कोई छोटी सी दिक्कत आ जाएए, वहां पे conceptual error आ गया, then वो जो molecular mass आप जिसको आप calculate करके निकाल रहे हैं, वो गलत हो गया, और उसी गलत जो molecular mass है, जो आपने निकाला और जो actual है, उसके वीच में छोड अवासा deviate कर जाता इसलिए उसको क्या करने, abnormal, normal होना चलिए था, पर वो abnormal हो गया है, because of some phenomena, उसको हम लोग detail में समझेंगे कि वो क्या phenomenon है, and then went off नामक एक scientist, उन्होंने बताया कि देखो ये molecular mass जो तुम calculate कर रहे हो qualitative properties में, जो तुमने सारे formula निकाले है, वो सारा का सारा गलत ह गया अब गलत हो गया तो कैसे सही किया जाए तो वेंट आफ नामक जो साइंटिस्त है उन्होंने वेंट आफ फैक्टर निकाला जिसको आई से डिनोट करते हैं उन्होंने निखा कि देखो वेंट आफ फैक्टर जो मैं बता रहा हूं इससे अगर तुम जो भी फॉर्मुला निकाले हो वेंट प्रॉपर्टीज की चाहे वो रिलेटिव लोरिंग हो या फिर डिप्रेशन हो या फिर एलिवेशन हो या फिर आस्मेटिक प्रेशर या ऑस्मोसिस वाला जो कॉंसेप्ट है किसी भी फॉर्मुले में जो भी तुमने निकाला है उसमे अगर तेरे प्रॉपर्टीज होगा इतना पढ़ने के बाद आज आपका चाप्टर कम्प्लीट हो जाएगा इस इस मैं टेंथ लेक्चर तो अलेडी नौ लेक्चर आपके इस पडिकलर चाप्टर के बने हुए हैं पूरा का पूरा सॉल्यूशन अगर आपको समझना है कि ये दसो लेक ये बहुत नंबर वाइस करके मैंने वो लेक्चर लिखे मैं लेक्चर वान लेक्चर टू लेक्चर तरी तो प्लीज एक एक करके सारा देखिए तो आपको बहुत आसानी से ये पूरा चाप्टर समझ में आ जाएगा और उसके बाद एक छोटा सा ही असाइंमेंट मैं आप उनको भी एसाइंमेंट करना है एसाइंमेंट क्या रहे है आपको पूरा का पूरा NCRT जो आपकी NCRT की बुक है या अगर आप CBSE में नहीं है और आप ICSE में है तो आप जो भी बुक रेफर कर रहा हूं मेरे ख्याल से नूतल पब्लिकेशन ही आप लोग रेफर करते होंगे तो नूतल पब्लिकेशन की जो भुक आती है एसे वालों की या आईसे सिर्वास्तवार की जो किताब है वो आईसे स्टूडेंट उससे उसको सॉल कर सकते हैं और CBSE स्टूडेंट के पास तो NCRT तो बेस है आप उसको सॉल कर सकते हैं इवन मैं यह भी बोलूना कि अगर मैंने इस पटिक्लर चाप्टर सॉलूशन चाप्टर का DPP दिया हुआ है अगर यह DPP मैं वाट्सअप पे ही भेज रहा हूं मैंने वाट्सअप पे यह मैंने सर्कुलेट किया हुआ है ग्रुप में अगर वाईचैंस कोई ऐसा बच्चा जो मुझे मुझे पढ़ रहा हो त सॉलूशन हाथो हाथ आपको दे दूगा और जो मेरे रेगुलर स्टूरेंट है उनको तो यह सॉल करके भेजना ही भेजना है तो हो कि यह जो भी आज की क्लास में पढ़ाने जा रहा हूं आपको यह आपको समझ में आ जाएगा और इसी तरीकी से सिस्टमेटिक वे में हाले हैं उसको ही सिर्फ आप देख लेंगा तो आपको पूरे जो चैप्तर है उसका आइडिया एक रफ आइडिया आपको निकल के आ जाएगा कि इस पटिकलर चैप्टर में हमें कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने और उस टॉपिक के अंदर क्या सब टॉपिक है तो यह तो हाँ तो यह क्लियर करना थी तो यह कॉंसेप्ट है इसको बैदे उन्हों की जांपल से चेक करते हैं देखें सब्सक्राइब करिए आप केशियल एक एक एसा मॉलीक्यूल है जब इस सॉल्ट को जो सॉल्ट क्या है एक सॉल्ट भी है उसको आप वाटर में डाल रहे हैं पानी में डाल रहे हैं हुगा क्या जब को आप इस केसीएल को पानी में डाले हैं ये क सॉल्ट है मैं केसील ले रहा हो आपको जोंझेल नहीं समझना है तो आप सोगई मीं प्रतार की सोल्ट कक्षाब दीक न सबिसुत कर जाए ये इसल्ट करेगा मिन था द्मिरे अगर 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 बढ़ गए तो उसका जो molecular mass होगा वो change कर जाएगा तो आपको ध्यान होगा मैंने आपसे बताया था जब हमनों qualitative properties पढ़ रहे थे या फिर जब मैंने आपको solubility का concept सिखाया था तो उसके अंदर मैंने एक चीज़ आप से कही थी कि solubility जो concept है वो तभी valid होता है जब limitations में लिखाया था solubility के solubility के concept के limitation में लिखाया होगा कि जब कभी भी आप इसी solute को उसके अंदर डालते हैं तो वो associate या dissociate या reactive नहीं होना चाहिए गैसे के टांस में मैंने कहा था कि दोनों कैसे अगर react कर जाएंगे तो वो फिर काम नहीं करेगा क्योंकि क्या क्या दिक्कत आती दिक्कत यह आती कि अगर number of solute particles बढ़ रहे तो क्या होगा जो सब्सक्राइब कर रहे थे उससे ज्यादा सुल्यूशन में number of particles पाई जाएंगे number of particles अगर ज्यादा होंगे तो qualitative properties चेंज कर जाएगी qualitative properties चेंज करेगी तो molecular mass भी चेंज कर जाएगी तो क्योंकि qualitative properties के basis पर ही तो हमने molecular mass निकाला था तो अब qualitative properties और molecular mass के बीच में एक relationship होना चाहिए तो वो relationship क्या है देखिए qualitative properties यह जो मारा qualitative property है यह inversely proportional है यह inversely proportional है molecular mass के यह inversely proportional है molecular mass के यानि अगर molecular mass बढ़ेगा तो उसकी qualitative properties घटेगी या फिर इसका molecular mass घटेगा तो इसकी qualitative properties बढ़ेगी जाए मैं बहुता बोलूँ कि अगर किसी का qualitative property घट जाए तो इसका molecular mass घट जाएगा तो इसकी molecular mass क्या हो जाएगी घट जाए अब यह qualitative properties किसके उपर depend कर रहा है qualitative properties depend करता है number of solute particle की उपर किस में solution phase में number of solute particle बढ़ या घट जाए तो qualitative property चेंज हो गई dissociation वारे case में check करते हमने solute क्या डाएगा ACL या NACL कोई भी salt जब आप पानी में डालेंगे तो वो क्या करेगा dissociate करेगा dissociate करेगा तो number of particles क्या हो जाएगी बढ़ जाएगे number of particles अगर बढ़ गए तो solute का जो number है solution में वो बढ़ गया और उसके बढ़ने से polymative properties क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी polymative property अगर बढ़ ही तो molecular mass क्या हो जाएगा घट जाएगा यह समझना है तो dissociation के case में polymative property chain होई और polymative property chain होने की वैसे molecular mass भी क्या हो गया चेंज हो गया अब एक दूसरा example और आपको लेता हूँ सेब वाटर में this time what we are doing this time we are adding ऐसा एक substance add कर रहे हैं जो की associate कर जाएग जैसे सब्सक्राइब कर जाएग जैसे सब्सक्राइब दूसरा एक्जामपल लेता हूँ इस एक्जामपल में जो solvent है वो मैंने क्या रखा है this time this particular solvent is benzeen इस benzeen में आपने क्या डाला आपने add किया acetic acid आपने add किया acetic acid अब यह acetic acid benzeen के साथ क्या करता है यह इसके साथ associate कर जाता है क्यासे यह आपका बेंजीन था और इस बेंजीन के साथ जब आपने acetic acid का reaction कर रह है और c double bond O कि इस प्रकार से acid acid है तो इसके बीच में बन गया hydrogen bonding और the moment यहां पर hydrogen bonding बना तो यह एक association का पहचान है क्योंकि वांप एक weak bond form कर रहा है associate करेगा तो number of particles घट जाएंगे number of particles घटेंगे तो qualitative properties भी घटेंगी qualitative properties घटेंगी तो molecular mass बढ़ जाएगा तो आप देख पा रहे हैं कि जो molecular mass है वो क्या कर जा रहा है change कर जा रहा है molecular mass change कर रहा है और the basis of what polygative property change होना qualitative property कब change होती है जब number of solute particles जो उसमें dissolved है वो change कर जाए और association और dissociation के case में यह associate होगा तो number of particles जो पाए जा रहे है वो उसकी संख्या कम हो जाएगी और अगर वो dissociate कर रहा है तो number of particles जो solute के है उसकी संख्या बढ़ जाएगी तो यह दो चीज़ें आपको ध्यान रखने और इन दोनों दो तरीके से जो आपका number of solute particle नीदी solution है वो change कर जा रहा है और the moment number of solute particle change कर गया colligative property change कर गए colligative property change कर गए तो molecular mass भी change कर गए और तब वो normal molecular mass नहीं हो कि वो abnormal molecular mass हो जाता है तो दो बाते हैं यहाँ पर आपको लिखने हैं पहला लिखिए association of molecule leads to decreasing the number of particles in solution resulting in a decrease in the value of colligative property तो association के case में जहाँ पर hydrogen bond बढ़ रहा है वहाँ पर number of particles जो solution page में है वो उसकी समचा क्या हो जाएगी घट जाएगी रीजन घटने का क्योंकि यह इसके साथ जुड़ गया जुड़ गया तो number of particles अब यह दोनों मिलकर एक बड़ा molecule हो गया number of particles घट गए number of particles घट है तो collegative property भी घट गए और collegative property घट ही तो molecular mass क्या हो गया बढ़ गया because collegative property and molecular mass are inversely proportional done, therefore, collegative property are inversely related to molecular mass of compound, therefore, higher value is obtained for molecular mass than normal value, higher value is obtained for molecular mass than normal value, done second, second point, dissociation of molecule leads to increase in the number of particles, dissociation will lead to increase in the number of particles, obvious है, chlorine or potassium or chlorine or sodium, अगर water का डाल गी नहीं है, तो sodium का एक अलग, sodium iron एक अलग होगा, chlorine एक अलग होगा, तो number of particles change कर दाएंगे, because one mole of NCl will give two moles of iron, तो दो moles of iron किल रहे हैं, तो number of particles बढ़ रहे हैं, तो dissociation of molecule leads to increase in the number of particles in solution, resulting in and increasing the value of qualitative property, जिसकी वैसे qualitative property क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, अगर qualitative property बढ़ रहे हैं, तो molecular mass क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, therefore, the value of molar mass is decreased from the normal value, तो normal value से इसकी value क्या हो जाती है, घट जाती है, तो हो, abnormal molecular mass का जो concept है, आइदर association का और dissociation का, वो concept आपको समझ में आ गया, कि association हो रहा है, तो क्या हो रहा है, dissociation हो रहा है, किस प्रकार से number of particles of solute, जो आप बाहर से उसमें add कर रहे हैं, उसकी संख्या change कर जा रहे हैं, यह उसका number change कर जा रहे है, if you are adding something which is dissociative in nature, जो dissociate कर सकता है, तो number of particles बढ़ जाएंगे, number of particles बढ़ेंगे, तो उसकी qualitative properties increase करेगी, और qualitative properties increase करेगी, चुकी qualitative property, molecular mass की inversely proportional है, तो qualitative property के बढ़ने से molecular mass decrease कर जाएगा, और normal से अगर वो decrease कर गया, तो वो abnormal molecular mass हो गया, सिमिलरी जो दूसरा case है, तो क्या है, association का है, जहांपर चीज़ है, एक दूसरे से के साथ associate कर रहे हैं, associate हो रहा है, तो number of particles संख्या जो है, वो कम हो जा रही है, यानि number of particles कम हो जा रहे हैं, number of particles के कम होने से qualitative property reduce कर रहे है, यानि qualitative property decrease कर रहे है, qualitative property का decrease कर रहे हैं, तो corresponding ही जो उसका molecular mass है, वो increase करेगा, क्योंकि qualitative property and molecular mass है, रिवसरी proportional, molecular mass बढ़ रहा है, तो जिसकी वैसे आपका जो molecular mass है, वो normal molecular mass से कुछ अलग आया, और उसी लिए हम उसको क्या बोलता है, abnormal molecular mass, और ultimately सारे qualitative properties जो आपने पढ़े हुए ह उसके अंदर आप molecular mass ही निकालना सीखते हैं, जो last में मैंने हर एक qualitative properties के last में एक box बनाया था, formula वाला को, ultimately the formula for molecular mass of the solute का formula आपने मा निकाला था, तो वो normal था, अभी ये कह रहे हैं कि अगर association या dissociation होगा, तो वो abnormal हो जाएगा, इस problem को solve करने के लिए, कि कोई कह रहा है, ये formula ह होगा, कोई कहरा नहीं, आप जो formula निकाले हैं, वो तो जिस concept पर निकाले हैं, वो concept ही valid नहीं रहे हैं, क्योंकि भाई, जिस चीस को अंडाल रहे थे, as a solute, वो तो dissociate कर गया, ये तो फिर वहाँ पर abnormality आ गया, जहां है, नॉर्मल और abnormal चीज़े हैं, तो फिर एक scientist वहाँ प factor को consider नहीं किया, तो जो formula निकाले है, वो गलत है, अगर वो formula गलत है, फिर सही क्या होगा, सही जानने के लिए, वेंट प्नामाट एक scientist आए, जो इनने बताया कि देखो, पहले मेरे factor को पढ़ो, मैं एक scientist हूँ, मेरे factor को, जैसे लाने define किया है, उसको जब तुम formula में incorporate कर लो वो बिल्कुल same हो जाएगा, तो इसको समझने के लिए सबसे पहले हमें heading डालना चाहिए, वेंट ओफ factor, जिसको हम लोग I से denote करते हैं, तो heading डालेए, वेंट ओफ factor उसके निचे लिखना स्टाट करिए, इन 1818, वेंट ओफ introduced a factor, I, known as वेंट ओफ factor, to account for the extent of association और dissociation, association और dissociation का जो extent है, उस factor को consider करने के लिए, वेंट ओफ ने एक factor दिया, जिसको ने I से denote किया, उस factor को हम क्या बोलते हैं, वेंट ओफ factor बोलते हैं, तो वेंट ओफ factor का आप definition लिखिए सबसे पहले, right, it is defined as the ratio of the experimental value of the colligative property to the calculated value of the colligative property, देखे, experimented and calculated, experimented word को मैं abnormal भी बोल सकता हूँ, जब आप experimentally किसी value को पता कर रहे हैं, या आप laboratory में पता कर रहे हैं, वो actual होता है, और आप इक calculate करते हैं, कि आपने mathematics के formula से कुछ एक calculate किया, calculated और experimental जब तक बराबर नहीं हो रहा है, यानि वहाँ पे कुछ ना कुछ error है, तो उसी error को, मतलब उस error का ratio, वो समझी एक तरीके से उन्होंने क्या किया, अब आई से end of factor define किया गया है, उन्होंने जो definition दिया है, वो qualitative properties के टम में दिया है, मैं जो भी पहला formula लिख रहा हूँ, वो पहला formula जो है, वो इंटर्स हो molecular mass है, तो उसने क्या बोला, normal molecular mass, normal molecular mass मतलब वो molecular mass जो mathematical formula से आप calculate करते हैं, उसको हम divide दे रहे हैं by abnormal molecular mass, यानि जो experimentally observe करके, हमने laboratory से निकाला है, वो वाली value हम नीचे लिखते हैं, तो इनका जो ratio है, कब in terms of molecular masses, हम molecular masses में जब हम लोग लिख रहे हैं, तो जहां रखेगा, यहां पर molecular mass है, तो उबर calculated है, नीचे abnormal है, या भी experimental है, तो abnormal के टैंप्लैनी event of factor को जब हम लोग molecular mass के terms में लिखते हैं, तो it is normal molecular mass, मतलब calculated molecular mass, whole divided by observed molecular mass, या abnormal molecular mass, या फिर मैं बोलू, experimental molecular mass, इनका जो ratio है, उसी को हम लोग bent of factor बोलते हैं, but this is in terms of what, in terms of I, यह in terms of molecular mass, लेकिन यहां पर जो I मैंने लिखा है, यह लिखा है for the qualitative properties, और आपको पता है, कि qualitative property और molecular mass के बीच में inverse relationship है, qualitative property, qualitative property जो है, वो inversely proportional to one upon molecular mass या polar mass के बराबर होता है, यानि इसके बीच में inverse relationship है, यानि, inverse relationship होने का मतलब है, कि अगर यहां पर normal है, तो molecular mass में उपर normal है, तो इसका ultra, qualitative properties में normal कहां जाएगा, नीचे आजएगा, यानि जो calculated value हो हम qualitative property की नीचे लिखेंगे, और जो observed value है, या पिर जो abnormal value है qualitative properties की, वो हम उपर लिखेंगे, तो आपने जो अभी यह formula लिखा है, व experimental value, experimental मतलब observed value of the qualitative property, whole divided by calculated value, जो आप calculate करते हैं, with the help of formula, और इनी का जो ratio है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, event of factor कहते हैं, अब, जब कभी मैं association की बाद करूँगा, बहुत ध्यान से समझेगा, अगर मैं association की बाद कर रहा है, अगर association हो रहा है, association हो रहा है, मतलब number of particles, particles क्या हो रहे हैं, reduce कर रहे हैं, number of particles से अगर reduce कर रहा है, तो qualitative जो property है, qualitative property वो भी क्या करेगी, reduce कर जाएगी, अगर मेरी qualitative property reduce करेगी, तो उसका जो molecular mass है, वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, because molecular mass is inversely proportional to the qualitative property, तो अगर qualitative property decrease किया, तो जो experimental value है, वो क्या कर जाएगा, बढ़ जाएगा, अब देखें, molecular mass में experimental value आपने कहां लिखा है, नीचे लिखा है, नीचे वाली quantity क्या हो जाएगी, बढ़ी हो जाएगी, आप देखें, यह हमारा numerator है, यह हमारा denominator है, अगर denominator increase करेगा, तो obviously I will decrease, और इ association की जगा उपर, dissociation की बात करते हैं, तो dissociation की जब हम लोग बात करते हैं, उस case में क्या होता है, number of particles increase करेगी, अगर इंक्रीज करेगी, तो indirectly, जी जी molecular mass होगा, वो क्या कर जाएगा, reduce कर जाएगा, molecular mass कौन सा, experimental molecular mass है, absorbed molecular mass क्या कर जाएगा, reduce कर जाएगा, अगर यह quantity reduce करेगी, तो numerator by denominator में, this quantity होगा decrease कर जाएगे, तो I के बारे में आप क्या कहेंगे, I will be greater than 1, तो in case of dissociation, I is greater than 1, whereas in case of dissociation, the I will be less than 1, तो यह बार भी आप वहां लिखलें, in association, absorbed molecular mass being more than the normal, so I has a value less than 1, I has a value less than 1, second point, in dissociation, absorbed molecular mass has lesser value than normal, so I is more than 1, so I is more than 1, यह आपका दूसरा topic भी यहां समाखतो गया, moving towards the third topic that is, modified form of qualitative property, यह एक last concept है, बहुत ही आसान सा concept है, सिर्फ formula आपको ध्यान रखना है, और आपका यह chapter complete हो जाएगा, तो अगला heading दाली, modified form of qualitative property, last concept है, क्लास का राक is modified form of qualitative property, modified form of qualitative property means, qualitative property में जो हम लोगों ने formula पढ़ा था, उसके अंदर ultimately हम लोगों ने molecular mass निका रहा था, तो qualitative properties भी हमने देखवा था, qualitative properties का formula हमने देखा था, जैसे पहला क्या था, वो relative lowering of vapor pressure का formula में क्या पढ़ा था, delta P by P naught is I times the, sorry, is equal to mole fraction of solute, पर अभी क्या है, सिर्फ mole fraction of solute ना लिपके, उसके आगे हमने को क्या multiply कर देना है, एक extra I, जो कि event of ने introduce किया, कि आप मेरे formula में, जो आपका original formula का, उसको सिर्फ आप क्या करो, मेरे factor से multiply कर दो, और मेरा काम और आपका काम कभी इड़ जाएगा, तो अभी जो original formula था, delta P by P naught is equal to mole fraction of solute, यह आपका actual formula है, उसने बोला, इस formula में सिर्फ आप क्या कर दो, I से multiply कर दो, I means event of factor, जो की abnormal molecular mass का factor था, उससे आपने multiply किया, अब जो value आएगी, जो इस particular qualitative property की value आएगी, वो exactly क्या आएगी, correct आएगी और जो भी experimental value होगा, calculated value को 100% क्या हो जाएगा, तो अब यह formula, X of solute को हम लोग क्या लिए सकते है, moles of solute by moles of solution plus solute, यह चुकि डाइनोर solution था, तो यह 0 हो रहा था, आपका formula हो जाता, delta P by P naught is equal to I times N2 by N1, तो यह दोनों ही formula आप use कर सकते हैं, यह वो formula है, जो आप modified form of qualitative properties का पहला, relative lowering of vapor pressure में use करेंगे, second elevation of falling point आपने formula पढ़ा था, delta Db is equal to Kb into morality, पर यहाँ बाद भी सिर्थ एक I से आपको क्या करना है, इसको multiply कर देने, और इसके बाद जब आप qualitative property calculate करेंगे, तो exactly correct आईगा, similarly depression with freezing point में भी आपको क्या करना है, delta Db is equal to I times Kf into morality, यह already आप लोग सारा कुछ किये वह हैं, सिर्फ ध्यान रखिएगा, यहाँ पर यह जो went of factor है, उसको ही हमने क्या किया है, multiply कर दिया, ध्यान से देखिएगा, तो formula में सिर्फ went of factor multiply हो गया है, अब यह last osmotic pressure, 5 is equal to CRT, उसके आपी सिर्फ आप I से multiply कर दीजिए, आपका काम बन जाएगा, इस प्रकास से, यह जो qualitative properties आपने पढ़ी है, उसका modified form सिर्फ इतना ही कहता है, कि जो भी formula आपने पढ़ा हुआ है, उसको सिर्फ went of factor से क्या करना है, multiply कर देना और आपका काम निकल जाएगा, और went of factor कैसे calculate करना है अभी, last topic में मैंने आपको समझा है, कि went of factor कैसे calculate किया जाता है, एक तो calculated value जो आप calculate करते हैं, एकस experimental value जो आपको question में दिया रहेगा, इननों का ratio निकाल लीजेगा, आपको I की value निकल के आजएगा, और जिस भी question में आपको इसको use करना है, बढ़ी आसानी से use कर सकते हैं, पूरा का पूरा जो chapter है वो आपका complete हो गया, अभी कुछ भी बचावा नहीं है, assignment के रूप में जो मैंने कहा था, उसको आपको complete करना है, hope कि मेरे videos आपको अच्छे लग रहे हैं, समझ में आ रहा है, अगर ऐसा हो रहा है, तो please मेरे session को like करिए, जादा जादा इस lecture को share करिए, और अगर तेरे channel पर नए हैं, तो please इसे subscribe करिए, so that कि कोई भी नई वीडियो में डालू, तो वो आप तक directly बहुत जाए, बहुत बहु झालू, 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 जादा बाता जीडियो में बहुत, झालू, झालू, वो आप